आज हम संस्कृत में वाक्य निर्माण को किस तरह करना चाहिए, इस विषय में संस्कृत व्याकरण के माध्यम से जानेंगे। संस्कृत भाषा को समझने के लिए हमें कुछ बातों को जानना जरूरी है। पहला, लिंग। लिंग तीन प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। वचन, संस्कृत में वचन तीन प्रकार के होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। पुरुष, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। धातु या क्रिया, जैसे पठ माने पढ़ना, वद माने बोलना। लकार या काल, लट लकार मतलब वर्तमान काल, लिट लकार माने भविष्य काल, लंग लकार मतलब भूतकाल। विभक्ति या कारक, कारक कर्ता से लेकर के अधिकरण के कारक चिन्ह को हम कारक कहते हैं। विभक्ति प्रथमा से लेकर के सप्तमी विभक्ति तक हम विभक्ति के रूप या प्रत्यय कहते हैं। अब हम लिंग को समझेंगे। सबसे पहले लिंग किसे कहते हैं, लिंग कितने प्रकार के होते हैं, लिंग किसे कहते हैं। संज्ञा का वह रूप जिसके द्वारा किसी व्यक्ति, वस्तु आदि की जाति का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। लिंग तीन प्रकार के होते हैं, पहला पुल्लिंग, दूसरा स्त्रीलिंग और तीसरा नपुंसकलिंग। पुल्लिंग, जिस शब्द से पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं। यथा या एग्जाम्पल, बालकः, शिक्षकः आदि शब्द। दूसरा स्त्रीलिंग, जिस शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। यथा या एग्जाम्पल, बालिका, शिक्षिका आदि शब्द। तीसरा है नपुंसक लिंग, जिन शब्दों में पुरुष या स्त्री का भेद नहीं होता है, उसे नपुंसक लिंग कहते हैं। ऐसे शब्द प्रायः निर्जीव, फल, स्थान या अंग से संबंधित शब्द होते हैं। यथा या एग्जाम्पल आम्रम, पुस्तकम आदि शब्द। अब हम वचन वचन किसे कहते हैं, वचन कितने प्रकार के होते हैं, इसे हम जानेंगे। वचन जिससे संख्या का बोध हो उसे वचन कहते हैं। संस्कृत में तीन प्रकार के वचन होते हैं। पहला एक वचन, दूसरा द्विवचन, तीसरा बहुवचन। वचन के प्रकार। एक वचन, जिससे एक का बोध हो उसे एक वचन कहते हैं। यथा बालकः, एक लड़का या एक बालक, पुल्लिंग शब्द। लता, एक लता, स्त्रीलिंग शब्द। पत्रम, एक पत्ता, नपुंसकलिंग शब्द। बालकः, लता, पत्रम। यह प्रथमा विभक्ति एक वचन का शब्द रूप है। लिंग के अनुसार पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग के अनुसार उन शब्दों के शब्द रूप बदले हुए हैं। दूसरा है द्विवचन, जिससे दो का बोध हो उसे द्विवचन कहते हैं। यथा बालकौ, मतलब दो बालक, पुल्लिंग शब्द है ये। लते, दो लता, स्त्रीलिंग शब्द। पत्रे, दो पत्ते, नपुंसकलिंग शब्द। द्विवचन में प्रथमा विभक्ति द्विवचन का शब्द रूप है। तीसरा बहुवचन, जिससे दो से अधिक का बोध होता है उसे बहुवचन कहते हैं। यथा बालकाः, मतलब अनेक बालक, पुल्लिंग शब्द है। लताः, अनेक लताएं, स्त्रीलिंग शब्द। पत्राणि, अनेक पत्ते, नपुंसकलिंग शब्द। बालकाः, लताः, पत्राणि, इन शब्दों के शब्द रूप वचन के अनुसार बदल जाते हैं, लिंग के अनुसार भी इनके शब्द रूप बदलते हैं। पुरुष, पुरुष तीन प्रकार के होते हैं। पहला व्यक्ति को संस्कृत में उत्तम पुरुष कहते हैं, दूसरे व्यक्ति को मध्यम पुरुष कहते हैं और तीसरे व्यक्ति को प्रथम पुरुष कहते हैं।
प्रथम पुरुष माने थर्ड पर्सन वे शब्द हैं जिनसे जिनके विषय में बात की जाए। यथा एग्जाम्पल रामः सर्वनाम शब्द, तत् माने हिंदी में वह, ही और शी. मध्यम पुरुष सेकंड पर्सन वे शब्द हैं जिनसे सुनने वाले अथवा श्रोता का बोध हो, उसे हम मध्यम पुरुष कहते हैं। यथा या एग्जाम्पल संस्कृत शब्द युष्मत, त्वम, प्रथमा विभक्ति एक वचन। हिंदी में तुम या आप, इंग्लिश में यू. उत्तम पुरुष या फर्स्ट पर्सन वे शब्द हैं जिनसे कहने वाले का बोध हो, उसे उत्तम पुरुष कहते हैं। यथा या एग्जाम्पल अस्मद संस्कृत शब्द है। अहम में प्रथमा विभक्ति एक वचन है। मैं हिंदी का शब्द है, आई और वी. लिंग, वचन, पुरुष के अलावा हम धातु, लकार और विभक्ति के चिन्हों के बारे में भी आगे जानेंगे।